एक तरफ माफिया बदमाशों पर बाबा का बुर्डोजर गरज रहा है तो दूसरी तरफ बाबा ने पूरे यूपी में ऑपरेशन लंगडाश शुरू कर दिया है यानि यूपी में बदमाश गुंडे, माफिया और दंगाईयों की अब शामत आ गई है अब इन्हें एक तर कुआ और दूसरी तरफ खाई दिखाई दे रही है अब राद करेंगे तो पोलिस ठोक देगी और सरेंडर नहीं करेंगे तो घर पर बुर्डोजर चल जाएगा देखिये रिपोर्ट पूलिस के सामने समर पर करने आया यूपी में बाबा का आपरेशन लंगरा खाकी के खौप में माफिया धाने में सरेंडर की लाइंग 2017 में बाबा ने यूपी में सुशासन और कानून विवस्ता की जो शपत ली थी उससे बुल्डोजर और बाबा की पुलिस बखू भी पूरा कर रही है और यूपी में योगी सरकार 2.0 आते ही गुंडे माफिया और अपराधियों की शरमत आ गई है सरकार 2.0 में बाबा बुल्डोजर के साथ अपरेशन लंगरा लेकर आये है बुल्डोजर माफिया गुंडे और अपराधियों को बेघर कर रहा है तो अपरेशन लंगरा उन्हें चलने लायक भी नहीं छोड़ रहा है 25 मार्च के बाद से ही अपरेशन लंगरा यूपी के 75 जिलों में जोर शोर से चल रहा है और 75 जिलों में उपरेशन लंगरा करीभी 1000 से जादा अपराधियों को अपना शिकार बना चुका है ये सब के सब क्योंगे तो उत्तरप्रदीस छोड़ करके चले जाएं और अगर उत्तरप्रदीस में रहेंगे तो फिर उनके लिए दो जगे होंगी मुझे लगता उस जगे कोई भी नहीं जाना चाहेगा लेकिन जनता को बाबा की यही ठोको पुलिस पसंद है और अब आलम यह है कि गुंडे बदमाश और माफिया अपराधी सरिंडर के लिए थाने में लंबी लंबी लाइन लगा रहे हैं वो भी पुलिस के बिना बुलाए ये बाबा की ओप्रेशन लंगरा का ही कौफ है कि अपराधी बिना बुलाए थाने में हाज़ी लगा रहे हैं इंकाउंटर के डर से सरिंडर कर रहे हैं गुंडे बदमाशों के एक रफ्थर गिराए जाने का डर है तो दूसी सरफ पुलिस की गोली से अपाहिस किये जाने का डर पीटे दस दिनों में 500 से जादा गुंडे बदमाश ठाने में सरिंडर कर चुके हैं पाबा यूपी में गुंडे बदमाशों को टेबल डोज दे रहे हैं एक तरफ उनके सीने पर फुल्दोजर चल रहा है तो दूसी तरफ पुलिस पैरों में गोली मार का लंगड़ा बना दे रही है ताकि फिर कभी वह अपराज करने लायक ही न रहे पीते साड़े पांच सालों में यूपी पुलिस करी 5000 से जादा इंकाउंटर किये हैं इनमें सभी को पैरों में ही गोली मारी गई है और यही है बाबा का अपरेशन लंगड़ा पीरो रिपोर्ट जी मीडिया